अगर दोस्तों आपको भी issue आ रहा है kyc के रिगार्डिंग, pi kyc अगर आपको भी ऐसा शो कर रहा है, here here you can track your KYC application status, लेकिन अगर आप नीचे रीड करते हैं तो यहाँ पर स्टेटस जो आ रहा है review in progress आ रहा है। सो मे भी हो सकता है कईयों का एक मंथ से हो, दो मंथ से हो, तीन मंथ से हो, छः मंथ से हो, तो ऐसी आपको issue अगर शो कर रहा है तो बिल्कुल भी आपने टेंशन नहीं लेनी है, घबराना नहीं है। ये वीडियो आप ही के लिए है। सो इसमें आप, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कैसे कैसे आपने स्टेप फॉलो करने हैं। हो सकता है आपने स्टेप फॉलो किए हों लेकिन वो बिल्कुल सही से फॉलो ना किए हों, जिसके कारण अभी तक आपकी जो kyc है वो अब कंप्लीट नहीं हुई है, सक्सेसफुल नहीं हुई है या फेल्ड नहीं हुई है, सिर्फ जो है प्रोसेसिंग में ही शो कर रही है, review in progress ही शो कर रहा है। तो अभी मैं आपको यहाँ पर डिटेल में बताता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों मैं welcome करता हूँ आपका अपने YouTube channel Crypto Bigbull में। सो यहाँ पर दोस्तों आपके लिए मैं वीडियो लेकर आता रहता हूँ पाई के रिगार्डिंग भी और भी क्रिप्टो के अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग। सो अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए सीधा चलते हैं हम पाई की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर। सो यहाँ पर मैंने ओपन कर रखा है जो पाई की एप्लीकेशन है pi network की। सो यहाँ पर जो आपको लेफ्ट हैंड साइड ये थ्री लाइंस दिखाई दे रही हैं, इस पर आपने क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारी ऑप्शंस आ रही होंगी। एक आ रहा होगा चैट की ऑप्शन और एक आप देखिए थर्ड लास्ट यहाँ पर ऑप्शन आ रही है सपोर्ट पोर्टल की। तो आपने सिंपली जो है सपोर्ट पोर्टल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सपोर्ट पोर्टल के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाती है जो जो आपने क्रोम अपने मोबाइल फ़ोन में रखे होते हैं। तो क्रोम में आप फायरफॉक्स में भी खोल सकते हैं या मैं ऑलमोस्ट जो है क्रोम ही ओपन करता हूँ। सो जैसे आप क्रोम ओपन करेंगे दोस्तों, ये कुछ टैब आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो सिंपली दोस्तों आपने यहाँ पर क्या करना है, आपने नीचे यहाँ पर इसे स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर काफ़ी सारी ऑप्शंस आएंगी, suggestions, suggest forms, KYC in email request, wallet and browser in email request, account setting in email request. So simply दोस्तों यहाँ पर आपने क्या करना है, देखिए इसके ऊपर ऑप्शन आ रही है need to raise a request, contact us. So आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर काफ़ी सारी ऑप्शंस आ जाएंगे आपके पास, account deletion, wallet and browser, can not create new account, trouble signing in, forget password, account setting, verification of account, security circle, refer team invite, chat room issue, mining and balance issues, bug report, scam report, node. तो यहाँ पर देखिए आपके पास एक ऑप्शन आएगी पाई हेल्प के बिल्कुल ऊपर kyc। तो सिंपली आपने kyc के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप kyc के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपके पास एक जो है आ, लिख कर आ जाता है दोस्तों, if you want to KYC please be patient and wait for more slot to open. For security reasons please do not send us an email with your ID card. There is no manual selection progress and there is no वेटिंग लिस्ट। तो यहाँ पर सिंपली इन्होंने क्लियर किया हुआ है, अगर आपकी KYC अभी तक पेंडिंग में शो कर रही है या आपके पास KYC कंप्लीट करने की ऑप्शन नहीं आई है तो आपने बिल्कुल भी जो है इनको अपनी आईडी कार्ड वगैरह, आधार कार्ड या आप पैन कार्ड या कुछ भी सेंड करते हैं, ड्राइवरी लाइसेंस, डायरेक्टली इनको ईमेल में सेंड नहीं करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है there is no manually selection process, तो यहाँ पर मैनुअली अभी कुछ भी ऐसा नहीं है, सो आपने वेट करना है। लेकिन जैसे मैंने जाना है कि आपने वेट कर चुके हैं ऑलरेडी इतना टाइम, अभी भी प्रोसेसिंग में है, तो उसके रिगार्डिंग आपको बता देता हूँ मैं। नीचे आप ध्यान में देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर ईमेल कंफर्मेशन है। सो ईमेल कंफर्मेशन यहाँ पर आपने अपनी ईमेल आईडी डालनी है जो आपने जब आपने मतलब ये अकाउंट क्रिएट किया था। अगर आपको नहीं पता आपने कौन सी मेल आईडी इसमें अपडेट की हुई है तो सिंपली आपने वो तीन लाइन में जाना है, प्रोफाइल में क्लिक करना है, वहाँ पर ऑप्शन आएगी ईमेल और उसके आगे अपडेट लिख कर आएगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ यहाँ पर। तो सिंपली आप यहाँ पर थ्री लाइन पर जाएंगे, यहाँ पर देखिए आपके पास लास्ट में ऑप्शन आ रही है प्रोफाइल। जैसे ही आप दोस्तों प्रोफाइल में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जा रही है दोस्तों ईमेल एड्रेस की। ईमेल एड्रेस के जैसे आगे लिखा हुआ अपडेट, तो इस पर आप क्लिक करेंगे, वहाँ पर शो हो जाएगी कि आपने कौन सी ईमेल आईडी जो है उस समय ऐड की हुई थी, वही ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करनी है। Pi user name, Pi user name भी आपको पता है दोस्तों, प्रोफाइल में जाएंगे वहाँ पर शो कर जाएगा। What country are you accessing the app from, which country मतलब कौन सी कंट्री से कर रहे हैं, यहाँ पर आप इंडिया लिख सकते हैं। एंड्रॉयड और आईओएस, एंड्रॉयड फ़ोन है या आपके पास आईफोन है, अगर आईफोन है तो आईओएस सेलेक्ट कर लीजिएगा, अगर एंड्रॉयड है तो आप यहाँ पर एंड्रॉयड कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा नीचे यहाँ पर आ रहा है एंड्रॉयड जो है वो कौन सा वर्जन है, 8.1, 9.1, 11.1। सो आप अपने मोबाइल की सेटिंग में जाकर अबाउट में जाकर वहाँ पर चेक कर लीजिएगा। दोबारा बोल देता हूँ, मोबाइल में जाकर, मोबाइल की सेटिंग में जाकर अबाउट में जाना है, वहाँ पर आपके पास एंड्रॉयड का कौन सा वर्जन का फ़ोन है वो आपको शो हो जाएगा। सेम आईफोन में भी आप जाकर जनरल में जाकर चेक कर सकते हैं, सेटिंग में जाकर जनरल में जैसे ही आप जाएंगे वहाँ पर आपको शो हो जाएगा। फ़ोन ब्रांड एंड मॉडल, तो यहाँ पर आपने ब्रांड लिखना है, कौन से ब्रांड का है, ठीक है दोस्तों, कौन सा मॉडल है वो लिखना है। यहाँ पर देखिए आप इस पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, application when submitting your KYC application, तो यहाँ पर काफ़ी सारे इश्यूज़ हैं, लेकिन आज मैं बात कर रहा हूँ उस इशू की दोस्तों जहाँ पर आपने KYC सबमिट की हुई है लेकिन प्रोसेसिंग में, तो इस केस में आपने कोई भी यहाँ पर सेलेक्ट नहीं करना है, लास्ट वाला सेलेक्ट करना है, यहाँ पर जो है नन। तो यहाँ पर इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए और ऑप्शन आ रही है when receiving KYC application from other, यहाँ पर भी काफ़ी सारी ऑप्शन है, यहाँ पर आपने कर देना है अदर। ठीक है दोस्तों, अदर के बाद जैसे ही आप थोड़ा और नीचे जाएंगे यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा आ, कि आप कोई सजेशन वगैरह देना चाहते हैं कुछ भी, तो यहाँ पर आप नन कर दीजिएगा। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर दोस्तों आपने अपने अपने तरीके से लिख सकते हैं, लेकिन लिखना आपने इंग्लिश में, जैसे आप लिख सकते हैं हाय टीम, तो यहाँ पर थोड़ा नीचे कीजिएगा और एंटर कर दीजिएगा। यहाँ पर आपने डिटेल में लिख देना है कि आपकी जो KYC है अभी तक प्रोसेसिंग में है। सो, कब से की हुई है वो डेट अगर आपको याद है डेट लिख दीजिए, अप्रॉक्सीमेटली याद है तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने, एक साल, तो वो डेट यहाँ पर मेंशन कर देनी है कि आपकी जो KYC है अभी तक प्रोसेसिंग में है। अगर आपको नहीं पता यहाँ पर कैसे आपने लिखना है तो आप बेफिक्र रहिए, मैं डिस्क्रिप्शन में यह प्रॉपर आपको बनाकर लिख कर दे देता हूँ। सिर्फ आपने जो वहाँ पर डेट चेंज करनी है, तो जैसे ही आप डेट चेंज करेंगे यहाँ पर उसे पेस्ट कर दीजिएगा। पेस्ट करने के बाद नीचे देखिए screenshot of issue, drag and drop files, paste screenshot और ब्राउज़र। तो यहाँ पर ब्राउज़र पर आपने क्लिक करने से पहले जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि ये देखिए यहाँ पर आ रहा है ना दोस्तों, welcome back, here you can track your KYC application status. तो आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। जैसे आप इसका स्क्रीनशॉट लेते हैं, स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपने यहाँ पर आकर ब्राउज़ पर क्लिक करके यहाँ पर अपना स्क्रीनशॉट को जो है ऐड करके और सेंड पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर सेंड पर क्लिक करते हैं दोस्तों, आपको एक मेल भी रिसीव होगी इनके एंड से आपकी रजिस्टर मेल आईडी पर, और आपको कुछ समय वेट करना होगा और आपका जो ये प्रॉब्लम है वो बिल्कुल रिजॉल्व हो जाएगी। लेकिन वेटिंग टाइम रहेगा, ऐसा नहीं है कि दोस्तों चौबीस घंटे में अड़तालीस घंटे में हो जाएगी। विद इन वन वीक का समय रहता है, एक हफ्ते से सात दिन के अंदर अंदर, सॉरी सात दिन से दस दिन के अंदर अंदर, माफ़ी चाहूँगा, आपको वेट करनी होगी और आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगर अभी भी आपको समझ नहीं लगा है तो वीडियो को बैक करके दोबारा एक बार देख लीजिएगा। अगर आप दस दिन वेट कर लेते हैं फिर भी अगर आपको कोई issue आता है, वैसे तो कोई इशू आएगा नहीं क्योंकि यहाँ पर जो 90 परसेंट चांसेस है कि ये जो प्रॉब्लम है रिजॉल्व हो जाती है, लेकिन अगर 10 परसेंट कुछ अदर इश्यूज़ के कारण ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कीजिएगा, मैं आपको प्रॉपर रेजोल्यूशन इसका प्रोवाइड करूँगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कीजिएगा, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं आपको नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।